Hello guys, welcome back to our channel Zero to Infinity दोस्तों, आज की वीडियो में पताऊंगा अगर आपको भी प्रॉब्लम आ रही है कि लिखा था An error has occurred while trying to upload and and convert your document तो इस प्रॉब्लम को कैसे जॉल्फ करें आज की वीडियो में पताऊंगा तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जुरूर करें हमारे चैनल Zero to Infinity को सब्सक्राइब करें तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को तो इस प्रॉब्लम को सॉल्फ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा हमें अपने डिवाइस की सेटिंग है उसको open करने है तो डिवाइस की सेटिंग को open करने के बाद हमें यहाँ पर जाना SIM card and mobile network वाले section पर तो यहां पर आने के बाद जिस SIM पर आपने रिशार्ज करवाँगा इस पर क्लिक करने है उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर Åफशन होगा SS point names का, तो इस पे क्लिक कर देने, इस पे क्लिक करने के बाद यहां पे एक option आएगा, निचे लिखोगा reset का, तो आपको यहां पे reset पे क्लिक कर देने, इस पे reset पे क्लिक करने के बाद, हमें क्या करने, यहां पे एक और option होगा, प्रिफेर नेटीवर्ट टाइप का तो यहाँ पे आने के बाद आपको LTE यहाँ फे 4G यहाँ से फिलाक्ट करने हैं वो सेलाक्ट करने एक बाद हमें क्या करना है हमें Mobile नेटीवर्ट पे जाने है इस को ऑटमेटिक पर ही रहने दीजीगा इस kो always पर click कर देना है इसको always enable ही रखिएगा इसको enable करने के बाद एक और option होगा mobile network diagnosis का तो यहां से आप अपने internet connection की speed है उसको check कर सकते हो तो आपको एक बार check कर लेना है कि आपकी internet connection की speed है वो stable है या नहीं क्योंकि बहुत सहरे case में यह problem internet connection की वज़़ से आती है तो आपको एक बार अपने internet connection की speed को check कर लेना है उसके बाद क्या करना है उसके बाद connection and sharing में जाना है और एक बार यहां से अपनी setting को reset कर देज़ेगा reset करने के बाद हम एक बार अपनी device को restart करना है और restart करने के बाद पांच मिनिट बाद एक बार try किजएगा आपकी problem है वो solve वज़एगी तो वीडियो पिसंदा है वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें